ओम शांति ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे, मीठे बच्चे, तुम अभी हंस बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। तुम्हें इन लक्ष्मी नारायण जैसा हंस बनना है, अर्थात संपूर्ण निर्विकारी बनना है, कोई भी विकार का अंश वंश भी ना रहे। प्रश्न, इस ज्ञान मार्ग में तीव्र जाने की सहज विधि क्या है? इस ज्ञान मार्ग में आगे जाने की विधि क्या है, बाबा बता रहा है। उत्तर है, इस ज्ञान में तीव्र या तीखा जाना है तो सारे विचार छोड़ दो, बाप की याद में लग जाओ, जिससे विक्रम विनाश हो जाए, पूरा किचड़ा निकल जाए। बाबा कहता है कि कोई भी विचार कब करेंगे, कैसे करेंगे, कोई ये ऐसा कर रहा वैसा कर रहा, सारा कुछ छोड़ देना है और कमी कमजोरियां सब कुछ इसी समय भस्म होनी है। तो याद की यात्रा ही ऊंचा पद का आधार है। जितना हम याद करेंगे उतना विक्रम विनाश होगा, विकार नष्ट होगा, कमी कमजोरी नष्ट होगी। तो इसी से तुम कौड़ी से हीरा बन जाते हो। बाप की ड्यूटी है तुम्हें कौड़ी से हीरा बनाने की, पतित से पावन बनाने की। इसके बगैर बाप भी नहीं रह सकता, उसका भी वही ड्यूटी है, उसके बिना वो रह ही नहीं सकता है। ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं कि इस दुनिया में कोई भी, कोई तो हंस है तो कोई बगुला है। यह लक्ष्मी नारायण हंस है, इन जैसा ही तुमको बनना है। कोई तो हंस है, बहुत अच्छा ज्ञान सुन रहे हैं, और कोई ज्ञान में नहीं है। फिर ज्ञान में भी कोई हंस और कोई बगुला है, कोई बहुत अच्छे से धारण कर रहा है और कोई विरोध कर रहा है ज्ञान में चलकर भी। लेकिन हमें लक्ष्मी नारायण को देखना है। तुम कहोगे हम दैवी संप्रदाय के बन रहे हैं, बाप कहेंगे तुम दैवी संप्रदाय के बन रहे हो और मैं तुमको हंस बनाता हूँ। अभी पूरे नहीं बने हो लेकिन बनना है। हंस मोती चुगते हैं, बगुला गंध खाता है। अब हम हंस बन रहे, इसीलिए देवताओं को फूल कहा जाता है। फूल क्या कैसा होता है? कांटों के बीच रहता है, फूल कोमल होता है लेकिन तुरंत भर में अपने बीज रूप में आ जाता है। फिर फूल कैसा होता है? खुशबूदार होता है। तो बाबा कहता है फूल के जैसे ही क्वालिटी को धारण करना है। और उनको कांटा कहा जाता है, जो बाबा कहता है कि जो दूसरों को दुख देते हैं, दुख लेते हैं। हंस थे तुम, लेकिन नीचे उतरते उतरते बगुले बन गए हो। आधा कल्प हंस बनते हो, आधा कल्प बगुला। सतयुग त्रेता हंस बनते हैं और द्वापर कलयुग बगुला बनते हैं। हंस बनने में भी माया बहुत विघ्न डालती है, कुछ ना कुछ गिरावट आ जाती है। फिर मुख्य गिरावट आती है देह अभिमान की। इस संगम युग पर ही तुम बच्चों को चेंज होना है, ये संगम युग पर ही हमें पूरी तरह से चेंज होना है, आगे पीछे नहीं हो सकते हैं। जब तुम हंस बन जाते हो तो फिर हंस ही हंस हो, फिर सतयुग में भी हंस रहेंगे और त्रेता में भी हंस अर्थात देवी देवता होते हैं। नई दुनिया में, पुरानी दुनिया में एक भी हंस हो ना सके। भल सन्यासी है परंतु वो भी हद का सन्यासी बनता, बाहर अंदर का नहीं बनता है। तो तुम हो बेहद के सन्यासी, अंदर बाहर एकदम सन्यास, बेहद का सन्यास करना है।
बाबा ने बेहद का संन्यास सिखाया है ना, ना दुख दो ना दुख लो, सबको सुख दो और कोई भी विकार अंदर में ना रहे, कमी कमजोरी ना रहे। ये बाबा कहता किसी चीज की ओर आकर्षित ना हो, ना शरीर ना देहधारियों की तरफ, ना दुनिया की वस्तु वैभवों की तरफ। इन देवताओं जैसा सर्वगुण संपन्न और कोई धर्म वाला नहीं बनता है। अब बाप ही आए आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करने। तुम ही नई दुनिया में पहले पहले सुख में आते हो और फिर कोई नई दुनिया में थोड़े ही आते हैं, दूसरे लोग नहीं आएंगे। जो पुरुषार्थी बच्चे हैं, जो बाबा को पहचान गए हैं, वही आएंगे। अब इन देवताओं का धर्म तो लोप हो गया है, क्योंकि धारणा नहीं है। देवी देवता को मान रहे हैं लेकिन कोई धारणा तो है नहीं। गंध खा रहे हैं, नॉनवेज खा रहे हैं, लहसुन प्याज खा रहे हैं, गुस्सा कर रहे हैं, क्या देवताओं का ऐसा संस्कार होता है? नहीं। तो यह बातें भी तुम अभी सुन रहे हो और तो कोई और कोई समझते नहीं, कोई समझ ना सके। तुम सब मनुष्य मत विकारों से पैदा हुए हो ना, तो सतयुग में विकारों की बात भी नहीं होती। देवताएं संपूर्ण पवित्र होती हैं, वहाँ योग बल से ही सब कुछ पैदा होता है। यहाँ पतित मनुष्यों को क्या पता वहाँ बच्चे कैसे पैदा होते हैं। उन उसका नाम ही है वाइसलेस, यानी निर्विकारी दुनिया। विकार की बात नहीं होती। कहेंगे जानवर आदि कैसे पैदा होते हैं, बोलो वहाँ ही योग बल, विकार की बात नहीं होती है। बाबा कहता है कि जैसे आत्मा संपूर्ण पवित्र बनती है तो आत्मा के साथ साथ प्रकृति भी सतो प्रधान बनती है। तो जब बाबा कहता है सतयुग में देवी देवता योग बल से बच्चे होंगे वहाँ पर देवताओं के, तो प्रकृति भी योग बल से ही बच्चे पैदा करेगी। तो सौ परसेंट वाइसलेस होता है वहाँ, कोई भी विकार में नहीं जाता है। हम तो शुभ बोलते हैं, तुम अशुभ क्यों बोलते हो? विकार विकार की बातें क्यों करते हो? ये बाबा समझाने के लिए कहता है। इसका नाम है वैश्यालय, इस दुनिया का नाम, और उसका नाम है शिवालय। उस शिवालय की स्थापना शिव बाबा कर रहे हैं। शिव बाबा ऊंचे से ऊंचा टावर है ना, सबसे ऊंची शक्ति है। शिवालय भी ऐसे लंबे बनाते हैं। शिव बाबा तुमको भी सुख का टावर बनाता है, सुख के टावर में ले जाते हैं। बाबा कहता है ऐसा हम लोगों को भी तो सुखदाई बना रहा है कि हम लोग दूसरों को भी सुख दे सकते हैं, और फिर सुखदाई दुनिया भी बन रहा है सतयुग त्रेता। तो इसीलिए बाबा में बहुत प्यार रहना चाहिए। भक्ति मार्ग में शिव बाबा के साथ प्यार रहता है। शिव बाबा के मंदिर में देखो बड़े प्यार से जाती हैं, परंतु कुछ समझते तो नहीं है ना। बस गए, भजन कीर्तन किए, महिमा किए, हो गया। धारणा तो कुछ करते ही नहीं। अब तुम बच्चे सर्वगुण संपन्न बन रहे हो, धारणा कर रहे हो, अभी संपूर्ण नहीं बने हो। तुम्हारा इम्तिहान तब होगा जब तुम्हारी राजधानी पूरी स्थापन हो जाएगी। बाबा कहता है लास्ट में भी एक एग्जाम होगा जिसमें छांटा जाएगा एक एक बच्चे को जो सतयुग में जाएगा।
तो फिर सब खत्म हो जाएँगे, फिर नंबरवार थोड़े थोड़े आते जाएँगे। तुम्हारी तो पहले ही रजाई शुरू हो जाती है और धर्मों की रजाई शुरू नहीं होती है। तुम्हारी तो किंगडम है ना, यहाँ जितना हम पुरुषार्थ कर रहे हैं और जैसे ही इसके बाद पहला जन्म लेंगे हमारी रजाई स्टार्ट हो जाएगी, हम राजा कुल में हो जाएँगे। लेकिन जो भक्ति मार्ग की आत्माएँ कितना भी कुछ कर ले, कितना धर्म स्थापक आए, लेकिन उनका राज्य नहीं आया। वो लोग जन्म बाई जन्म आते गए, जब उनकी पूरी वृद्धि हुई तब उनको रजाई मिला था, लिए थे वो लड़ाई झगड़ा करके लिए थे। तो इन बातों को भी तुम बच्चे ही जानते हो। बनारस में बच्चे सेवा पर गए, उनको समझाने का नशा होता है, परंतु वो लोग इतना समझ ना सके। गायन भी है ना, कोर्टों में कोई समझेगा, कोई में भी कोई धारण करेगा, उसमें भी कोई विशेष बनेगा। तो गए जाते ही बच्चे समझाने के लिए, लेकिन सभी तो नहीं समझते। ज्ञान समझते हैं कि बहुत अच्छा है, लेकिन वो सुनना नहीं पसंद करते। क्यों? क्योंकि सोचते हैं कि सब कुछ छुड़ा दिया जाएगा। तो हंस कोई बिरला ही बनते, नहीं बनते तो फिर सजाएं खाते हैं। कोई तो पंचानवे परसेंट सजा खाते हैं और पाँच परसेंट ही चेंज होते हैं, और कोई कोई तो बच्चे पंचानवे परसेंट चेंज हो जाते, पाँच परसेंट ही सजा खाते। जैसे कि दादी जानकी को बहुत बीमारी था, लेकिन वो बोलती थी कि पैंतालीस परसेंट हम बाबा को याद करते, पचास परसेंट हम सेवा का बल जमा करते और मात्र पाँच परसेंट दवाई खाते हैं। कैसे वो चुकतू की योग बल से। तो हाईएस्ट और लोएस्ट नंबर तो होते हैं ना। आप देखिए, कोई पंचानवे परसेंट योग से चुकतू कर रहा है और कोई पंचानवे परसेंट भोग बल से चुकतू कर रहा है सहन करके। तो अभी कोई भी अपने को हंस कह ना सके, पुरुषार्थ कर रहे हैं। जब ज्ञान पूरा हो जाएगा तब लड़ाई भी लगेगी। ज्ञान पूरा लेना है, वह लड़ाई ही फाइनल होगी लास्ट में। अभी तो कोई सौ परसेंट नहीं बने हैं, अभी तो घर घर में पैगाम पहुंचाना है। बड़ा भारी रेवोल्यूशन होगा, जिन्हों के बड़े बड़े अड्डे होंगे सब हिलने लगेंगे। भक्ति मार्ग के अड्डे हैं ना कि वो सब हिलेंगे। जुआ खाना, शराब खाना जो बड़ा बड़ा बना चुका है भक्ति मार्ग का, सब कुछ समाप्त होगा। भक्ति का तख्त हिलने लगेगा। अभी भक्तों का राज्य है ना भक्ति का, उस पर तुम विजय पाते हो। जैसे जैसे तुम्हारे पवित्रता की स्थिति बढ़ती जाएगी, धारणा की स्थिति, तुम उन पर भी जीत पाओगे। अभी तो प्रजा का प्रजा पे राज्य फिर बदली होगा, इन लक्ष्मी नारायण का राज्य हो जाएगा। तुम साक्षात्कार करते रहोगे। शुरू में तुमको बहुत साक्षात्कार कराए हुए ना बाबा, तो शुरू में बहुत साक्षात्कार कराता था, बच्चे बैकुंठ पहुंच जाते थे, रासलीला करके आते थे, कैसे राजधानी चलती है। परंतु साक्षात्कार करने वाले आज नहीं है। लोग जाते थे, देख कर आते थे कैसे राजधानी चल रही है, लेकिन जो साक्षात्कार किए आज वो नहीं है। यह भी ड्रामा जिनका जो पार्ट है वो चलता रहता है। इसमें हम किसी की महिमा थोड़ी करेंगे कि अरे ये तो बहुत अच्छा करा, कल क्या होगा कौन जानता है।
तो बाप तो भी कहते तुम मेरी क्या महिमा करोगे? बाप तो खुद अपनी महिमा नहीं सुनना चाहता, इसलिए बोलता है क्या तुम मेरी महिमा करोगे? मेरी तो ड्यूटी है पति से पावन बनाने की। टीचर की ड्यूटी होती है पढ़ाने की ना, तो मेरी भी ड्यूटी है। तो अपनी ड्यूटी बजाने वाले की महिमा क्या करोगे? तो बाबा कहते मैं भी ड्रामा के वश में हूँ, मैं बीच में तो नहीं आता हूँ, द्वापर कलयुग में नहीं आता हूँ, सतयुग त्रेता में नहीं आता हूँ, मेरा भी टाइम बंधा हुआ कि संगम पर आना, एक्यूरेट टाइम पर। तो इसमें ताकत फिर काहे की? यह तो मेरी ड्यूटी है ना, कल्प कल्प संगम पर आकर पति से पावन बनाने का रास्ता बताता हूँ। मैं पावन बनाने बगैर रह ही नहीं सकता। संगम युग पर आते हैं ना जब बाबा, तो पति से पावन बनाने का ही उनका काम है, तो इसके बिना वो रह नहीं सकते। मेरा तो पार्ट एक्यूरेट चलता है, एक सेकंड भी देरी या एक सेकंड भी पीछे नहीं हो सकता है। बिल्कुल एक्यूरेट टाइम पर सेवा का पार्ट बजाता हूँ। सेकंड बाय सेकंड जो पास होता जाता है, फिर वही बाबा कहता भूतकाल बन जाता है। दुनिया सारी तमो प्रधान दुनिया बन गई है। माया दुश्मन बहुत तुम्हारी सामना करती है। संन्यासी भी जन्म तो विकार से लेते ना, कोई भी ज्योति ज्योत में समाते नहीं, वापस नहीं जा सकते। बाबा कहता ना, आत्मा और परमात्मा और ड्रामा ये अविनाशी है, चलता रहता है। फिर अगर ज्योति में ज्योत समा गया तो यानी कि विनाश हो गया। तो बाबा कहता नहीं, कोई भी ज्योति ज्योत में नहीं समाता है, खत्म नहीं होता है। आत्मा तो अविनाशी है, उसका पार्ट भी अविनाशी है, फिर ज्योति ज्योत में समा कैसे सकती है? जितनी ढेर मनुष्य उतनी ढेर बातें होती है, कोई क्या बोला कोई क्या बोलने लगा, यह सब मनुष्य मत है। ईश्वर मत एक ही है, देवता मत तो यहाँ होती नहीं, देवता तो होते हैं सतयुग में। तो यह भी समझने की बातें हैं। मनुष्य तो कुछ भी समझते नहीं, कुछ नहीं जानते हैं, तब तो ईश्वर को पुकारते रहते हैं कि रहम करो। तो बाबा कहता है कि मनुष्य नहीं समझते हैं तो भगवान को पुकारते हैं और भगवान आता है श्रीमत देता है हमें कि बच्चे तुम्हें ऐसे चलना है। तो बाप कहते मैं तुमको लायक बनाता हूँ जो तुम पूजने लायक बनते हो। अभी थोड़े ही पूजने लायक हो जो बन रहे हो। बाबा कहता है कि अभी पूजने लायक नहीं, बाबा तो हमें देव स्वरूप में भी ला रहा है और पूज्य स्वरूप में भी ला रहा है। तो बाबा कहता है अभी तुम अपनी पूजा नहीं करा सकते क्योंकि जन्म तुम्हारा विकारों से हुआ है। तुम जानते हो हम ये बनेंगे जरूर, फिर भक्ति मार्ग में हमें हमारी महिमा होगी, हमारे ही मंदिर बनेंगे। तुमको मालूम है चंडिका देवी का भी मेला लगता है। चंडी जो बाप की श्रीमत पर नहीं चलती पूरी तरह, जैसे पवित्रता तो बता दिया गया, उसके साथ साथ बोला गया गुस्सा नहीं करना, लोभ लालच, लेकिन वो सब कुछ कर रही है, लोभ लालच सब कुछ कर रही है, बस पवित्र रह रही है। तो फिर भी विश्व को पवित्र बनाने में कुछ ना कुछ तो मदद तो करती है ना। सेना कहलाती है ना शिवसेना, सजाएं आदि खाकर फिर विश्व का मालिक तो बनती है ना। यहाँ कोई भील होगा वह भी कहेगा कि हम भारत के मालिक हैं। कोई आदिवासी होगा भी, मतलब जो गलत दिशा में जा, भील आदिवासी का मतलब होता है जो विकार खान पान सब कुछ खा रहा ब्राह्मण बनने के बाद भी, वो भी बाबा कहता विश्व का मालिक बनेगा, लेकिन वो सजा खाकर बनेगा, उसका लास्ट में चलेगा।
आजकल देखो एक तरफ तो गाते रहते हैं भारत हमारा सबसे ऊंचा देश है, सबसे ऊंचा देश है, दूसरी तरफ फिर गाते हैं कि देखो भारत की हालत क्या हो गई भगवान, रक्त खून की नदियां बहती रहती, कोई किसी को मार रहा है, काट रहा है। एक रिकॉर्ड में महिमा के गीत और दूसरे ही रिकॉर्ड में निंदा के गीत गाते रहते हैं। कुछ समझते नहीं। तुमको तो सही रीति से अब बाप समझाते हैं, मनुष्य को थोड़े ही पता है कि इन्हों को भगवान पढ़ाते हैं, ये पता थोड़ी पड़ रहा, उन लोगों को तो लग रहा मनुष्य पढ़ा रहा, इसीलिए वो धारणा नहीं कर पाते हैं। और हम लोगों को तो महसूस बाबा कराता है घड़ी घड़ी कि देखो बच्चे चिंता मत करो, मैं बैठा हूँ, केवल तुम पुरुषार्थ करो। कहेंगे वाह बाबा, इनको भगवान टीचर बनकर आया है। अरे भगवानुवाच है ना, मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ। सिर्फ गीता में भग मनुष्य का नाम डाल दिया गया, इसीलिए खंडन हो गया गीता का, भगवान के जगह निराकार के जगह में साकार का नाम डाल दिया गया। श्री कृष्ण भगवानुवाच, ये हो गई मनुष्य की मत हो गई ना। श्री कृष्ण कैसे आएगा, उसको क्या जरूरत पड़ा, वो तो सतयुग का प्रिंस है, वो पतित दुनिया में क्यों आएगा? दुख जो करोड़पति है वो भिखारी के घर क्यों जाएगा मांगने के लिए, तो नहीं जाएगा। तो बाप को तो तुम बच्चे जानते हो, परंतु तुम्हारे में भी कोई बिरला यथार्थ रीति समझता, तुम्हारे में भी मतलब ब्राह्मणों में भी सब नहीं जानते हैं कि यथार्थ रीति ज्ञान को नहीं समझते हैं, और इसी कारण वो बार बार दुखी होते हैं। तुम बच्चों के मुख से सदैव रतन निकलने चाहिए, पत्थर नहीं। किसी के भी प्रति कुछ गलत नहीं निकलना चाहिए। सभी बहुत अच्छे हैं, पुरुषार्थ कर रहे हैं। हाँ, उनको सही गलत का पहचान नहीं है तो पता ना है, क्योंकि चेहरे में दाग लगता है ना तो सामने वाला ही बता सकता है कि चेहरे में दाग है। अपने से पूछना है कि क्या हम ऐसे बने हैं, भल चाहते हम भी हैं कि कीचड़ा निकल जाए जल्दी से जल्दी बाहर, परंतु जल्दी नहीं हो सकता है ना। आप कोई बच्चा जन्म लिया बोलेंगे एक बैग बड़ा हो जाए तो नहीं होगा ना, उसको स्थिरता से धीरे धीरे बड़ा करना होगा, तभी तो वो अनुभवी बनेगा। टाइम लगता है, तुमको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। समझाने वालों में भी नंबरवार है, लेकिन अब सब एक जैसा नहीं समझाते हैं, इसीलिए नंबरवार हो जाते हैं, वैसे ही बच्चे तैयार होते हैं। युक्ति युक्त समझाना पड़ता है, ये पिछाड़ी में होगा। जो पिछाड़ी में आएंगे ना तो अनुभवी जब बन जाते हैं तब हम दूसरों को अच्छी तरह से समझाते हैं। अब जैसे हम जन्म लिए बाबा के ज्ञान में और हम खुद ही नहीं समझदार बने, कोई भी विघ्नों को नहीं पार किया, हम दूसरों को कैसे समझाएंगे? तो जब विघ्न को पार करते जाते हैं, कैसे पार किए, अनुभवी बनते, कुछ गलत भी करते हैं लेकिन अनुभव होता है यहाँ मेरा गलती है, तो इस तरह से अनुभवी बनते हैं तो पिछाड़ी में ही हम समझा सकते हैं किसी को। तुम्हारे बाण चलेंगे उस समय लगेंगे भी। तुम जानते हो हमारी पढ़ाई अब चल रही है, पढ़ाने वाला तो एक ही बाप है, सब उनसे पढ़ने वाले हैं। आगे चलकर तुम लड़ाई भी बहुत देखोगे, बात मत पूछो, ऐसी लड़ाई लगेगी।
लड़ाई में तो बहुत मरेंगे, सब इतनी सारी आत्माएँ कहाँ जाएँगी? सब परम धाम जाकर बैठ जाएँगी। क्या इकट्ठी ही जन्म लेंगी? नहीं। जैसे जैसे युग है, युग के अनुसार जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ी है वैसे वैसे ही जाएँगे और वैसे वैसे ही आएँगे। बहुत टाल टालियाँ पत्ते हो जाते हैं ना, रोज कितने जन्मते हैं और कितने मरते हैं, वापस तो कोई नहीं जा सकता, यही जन्म मरण में आना है। मनुष्यों की वृद्धि होती जाती है। इन रेजगारी बातों में जाने से पहले बाप को याद करो तो उससे विक्रम विनाश हो। फालतू बातों में बाबा कहता नहीं जाना है, बस बाबा को याद करो, ज्ञान को समझो, कौन कब जाएगा, कैसे जाएगा, कब आएगा, ये सब क्या जानना। तो बाबा कहता केवल बाबा को याद करो तो विक्रम विनाश होंगे और कीचड़ा निकल जाएगा। फिर है दूसरी बात, तुम कि इसको विचार कोई, तुम इसका विचार क्यों करते हो कि कब आएगा, ये विचार भी नहीं करना है। पहले अपना पुरुषार्थ तो करो जो ऐसा बन सको। मुख्य याद की यात्रा, सबको पैगाम देना है। पैगंबर एक ही है शिव बाबा, और हमें भी मास्टर पैगंबर बनना है। धर्म स्थापक को पैगंबर व प्रिस्टर्स नहीं कर सकते हैं, कह नहीं सकते हैं। सदगति दाता तो एक ही सदगुरु है, तो बाकी तो सब भक्ति मार्ग में मनुष्य कुछ ना कुछ सुधरते हैं। अब भक्ति मार्ग में भी देखिए किसी किसी का कर्म बहुत अच्छा होता है, लेकिन पूरी तरह तो सुधार नहीं हो सकता ना। और यहाँ पर जो बाबा है वो अंदर बाहर सुधारे बिना रह ही नहीं सकता है, वो सुधारेगा ही। तो कोई ना कोई दान आदि करते रहते, तीर्थों पे जाते हैं तो कुछ ना कुछ दान देकर ही आते हैं। तो यह तो तुम जानते हो ना कि इस अंतिम जन्म में बाप हमको हीरे जैसा बनाते हैं, इसको अमूल्य जीवन कहा जाता है। परंतु इतना पुरुषार्थ करना पड़े कि हम देवता बन जाएं, हम बाप समान बन जाएं, हम पूज्य स्वरूप तैयार कर ले अपना। तुम कहोगे हमारा कोई दोष नहीं बाबा, हम तो अनजान थे ना। बाबा जैसे बाबा से बोलते हैं कि बाबा हम लोग अगर इतना बुरा बन गए तो हम लोगों का भी दोष नहीं, क्योंकि हम लोग भूल गए थे। अब तुमको आना पड़ा, यानी याद हम लोग भूल गए तब ना, तो याद तुम दिला रहे हो। अरे मैं आया हूँ ना, तो गुलगुल बनना चाहिए ना, बनाने के लिए मैं आया हूँ, तुम फिर क्यों नहीं बनते हो अब? अब बाबा पूछता है कि जब तुमको हम बनाने आए हैं अब तो बनो, आप क्यों फंस रहे हो? तो अभी बोलते हैं ना कि क्या करे बाबा, टाइम नहीं मिल रहा है, घर परिवार देखना, तो आप क्यों नहीं छोड़ रहे हो? पहले तो बोलते थे हम नहीं जानते हैं, तो मेरी तो ड्यूटी है पावन बनाने की, वो तो बनाएँगे हम, तो तुम क्यों नहीं पुरुषार्थ करते हो? पुरुषार्थ करने वाले, कराने वाला बाप मिला है। इन लक्ष्मी नारायण को ऐसा किसने बनाया बताओ? दुनिया थोड़ी जानती है। बाप आते हैं संगम युग पर, जब कलयुग का अंत और सतयुग का आरंभ होने वाला रहता है तब बाबा आते हैं। अभी तुम्हारी बातों कोई नहीं समझता। आगे चलकर जब तुम्हारे पास बहुत आएँगे तो उन्हों की ग्राहकी टूट पड़ेगी। किसकी ग्राहकी? जो भक्ति मार्ग की है। इतना भीड़ लग रहा है चारों तरफ, तो बाबा कहता उसकी ग्राहकी टूटेगी, क्योंकि वो पवित्र नहीं बना रहे हैं, बस अपना बिजनेस चला रहे हैं।
और यहाँ पर बाबा कहता है कि तुम मेरे साथ साथ तुम बच्चे भी निस्वार्थ सेवा करो और संपूर्ण पवित्रता को धारण करो, इसलिए तुम्हारी बढ़ेगी, उनकी घटने लगेगी। तो बाप कहते इन वेद शास्त्रों का सार तो मैं यहाँ सुनाता हूँ। ढेर के ढेर गुरु हो गए, सब भक्ति मार्ग के। सतयुग में सब पावन थे, फिर पतित बन गए। अब बाप फिर से तुम्हें बेहद का संन्यास कराते, क्योंकि यह पुरानी दुनिया खत्म होने वाली। क्या इससे दिल लगाना, सब कुछ शरीर भी नहीं रहेगा। जब शरीर ही नहीं रहेगा तो देहधारी या वस्तु वैभव में क्या दिल लगाना। इसीलिए बाप कहते कब्रिस्तान से बुद्धि योग निकालो, मुझ बाप को याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे। अभी तो विनाश का समय है ना, सबका हिसाब किताब चुकतू हो रहा है, कोई दुख दिया है, कोई सुख लिया है, ये सब कुछ चुकतू होगा। सारी दुनिया की आत्माएँ जो है उनमें सारा पाठ भरा हुआ है, आत्मा शरीर धारण कर पाठ बजाती है। तुम तो आत्मा तो अविनाशी है ना, पाठ भी अविनाशी है। चक्र की तरह घूम रहे हैं हम लोग, पाठ बजा रहे हैं, बिंदु तक पहुँचेंगे शिव बाबा तक, फिर स्टार्ट कर देंगे अपना चक्र। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ सकता, हूबहू रिपीट होता है। यह बहुत बड़ा बेहद का ड्रामा, चक्का गाड़ी का चलता है ना, एक ही गोल गोल ना, कि कभी उधर कभी उधर तो नहीं चलेगा। तो कोई रूहानी सेवा करने वाले हैं तो कोई स्थूल सेवा करने वाले, कोई रूहानी मतलब आत्मिक स्थिति में आकर सेवा करते हैं, और कोई स्थूल सेवा की बाहर का साफ सफाई कर दिए, ज्ञान मुरली सुना दिए, ये सब बाहरी सेवा स्थूल सेवा है। सूक्ष्म सेवा है मनसा का। तो कोई कहते बाबा हम आपका ड्राइवर बन जाएं, तो वहाँ भी विमान के हम मालिक बनेंगे, आपका ड्राइवर बन जाएं मतलब कि बाबा तो सब कुछ ठीक करने वाला, लेकिन हम शरीर क्या बन जाए, उनका यूज करने वाला बाबा कहता ड्राइवर बने कि हम आगे आगे बढ़े और आप हमको चलाते जाओ। आज के बड़े लोग समझते, अभी तो हमारे लिए स्वर्ग है, बड़े बड़े महल है, उन विमान है। बाप कहते ये सब आर्टिफिशियल है। क्यों आर्टिफिशियल बाबा बोलता है? क्योंकि ये माया का पंप बना दिया है कि एरोप्लेन बन गया, क्रैश हो गया, अब एक्सीडेंट हो गया, खत्म हो गया, चलते चलते शरीर खत्म हो गया। क्या क्या सीखते हैं ना बनाने के लिए, जहाज आदि बनाते हैं। अब ये जहाज आदि वहाँ काम थोड़ी आएँगे, जो विनाश होने वाला चीज़ वहाँ नहीं जाएगा, वहाँ तो अविनाशी, जैसे पुष्पक विमान विनाश नहीं होगा, वो तो रहता है वहाँ पर कितने समय तक। तो बॉम्ब्स बनाते वो भी समाप्त हो जाएगा। यह थोड़े ही वहाँ काम आएँगे, सुख देने वाली चीज़ें ही वहाँ काम आएँगी। तो ये जो ज्ञान का संस्कार है हवाई जहाज बनाने, बनाने का, ये संस्कार जाएगा, लेकिन वहाँ आत्मिक स्थिति में बनाएँगे तो वो पुष्पक विमान बन जाएगा। उसमें बाबा कहता है एक्सीडेंट होने का चांस नहीं रहता है। विनाश होने में साइंस बहुत मदद करता है, ये बम से आदि बनाकर। फिर वो ही साइंस तुमको नई दुनिया में मदद भी करेगा, सब कुछ महल ये सब बनाने में। यह ड्रामा बड़ा वंडरफुल बना हुआ है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते, शुक्रिया बाबा शुक्रिया।
धारणा के लिए आज मुख्य सारे, इस कयामत के समय पुरानी दुनिया से बेहद का संन्यास करना है। कुछ भी बाबा कहता अंदर में ये चाहना नहीं रखना, ये मिल जाए, ये मिल जाए, जो मिल रहा है टाइम टाइम पर सब कुछ मिलना ही है, फिर हम चिंता क्यों करें? तो बाबा कहता है इस पुरानी दुनिया का बेहद का संन्यास करो। ये ऐसा नहीं कि बाहर से तुम छोड़ दिए और अंदर से पकड़े हुए हो, या अंदर से वैराग्य है कि हमको कोई किसी चीज़ में आसक्ति नहीं जा रहा, लेकिन बाहर से सब कुछ खा रहे हैं, तो ये भी नहीं, अनासक्त हो जाना है। इस कब्रिस्तान से बुद्धि योग निकाल देना, याद में रहकर सारे हिसाब किताब भी चुकतू करने, क्योंकि बीच बीच में हिसाब किताब कोई ना कोई लेने के लिए पहुंच जाता है, कोई दुख देने के लिए तो सुख देने के लिए कोई, तो हमें ना सुख में फंसना है ना दुख में फंसना है। मुख से सदैव ज्ञान रतन निकालना है, मतलब सबके लिए अच्छा अच्छा बोलना है। पत्थर नहीं, ये तो सुधरेगा ही नहीं, ये भी एक पत्थर है, नहीं सभी अच्छे हैं। पूरा पूरा हंस बनना है। कांटों को फूल बनाने की सेवा, कोई कांटा है खराब है उसको भी फूल बनाना है। वरदान है सेवा के साथ साथ बेहद की वैराग्य वृत्ति की साधना को इमर्ज करो। मतलब कर रहे हैं मोबाइल से यूज, साधना सेवा कर रहे हैं, लेकिन बाबा कहता है ना कि मोबाइल से भी न्यारा, जिससे सेवा कर रहे हैं उस साधन से भी किनारा करने का साधना करना कि हमको इसके बिना रहना है। तो बाबा कहता है ऐसे साधना को इमर्ज करने वाले सफलता मूर्त भवा। सेवा से खुशी व शक्ति मिलती है, लेकिन सेवा से ही, सेवा में ही वैराग्य वृत्ति को खत्म भी हो जाती है। सेवा में वैराग्य वृत्ति, जैसे कि आप सेंटर का सेवा कर रहे हैं, बहुत बड़ा सेंटर बन गया तो सेवा में वैराग्य नहीं आता है, बल्कि आसक्ति जाग जाता है, मेरा सेंटर है, मेरा ये है, तो ये मेरापन नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए बाबा कहता है देखो ज़्यादा सेवा करते हो शक्ति जरूर मिलता है, लेकिन वैराग्य खत्म हो जाता है उसमें। इसीलिए अपने अंदर वैराग्य वृत्ति को जगाओ कि हमें किसी चीज़ में भी आसक्ति नहीं रखना, सब कुछ छूट जाएगा यहीं पर। जैसे सेवा के प्लान्स को प्रैक्टिकल में इमर्ज करते हो, ऐसे करना है, ऐसे वहाँ जाना है सेवा करने, प्रैक्टिकल में लाते हैं ना तो सफलता मिलती। ऐसे अभी बेहद के वैराग्य की वृत्ति को इमर्ज करो, बेहद का वैराग्य, कोई किसी चीज़ में कोई बोल दिया कि नहीं करना, चलो नहीं करना है। बाबा कहता है एकदम वैराग्य रखना, हमको किसी चीज़ में फंसना नहीं है, कराने वाला बाबा वो करवाएगा ही, चाहे कितने भी साधन तुम्हें प्राप्त हो जाए, लेकिन बेहद की वैराग्य वृत्ति की साधना मर्ज ना हो जाए। बाबा कहता भल कितना सारा साधन मिल रहा सब कुछ, लेकिन उसके रहते भी हम न्यारे प्यारे रहे। साधना और साधन का बैलेंस हो तो सफलता मूर्त बन जाएंगे। अगर दोनों का बैलेंस लेकर चले कि जब भी छोड़ने का स्थिति आ जाए छोड़ दे, जब भी पकड़ने का रहा कर लिए सेवा, इस तरह से बाबा कहता है कि बैलेंस हो तो सफलता मूर्त बन जाओगे। स्लोगन है असंभव को संभव बनाना ही परमात्मा प्यार की निशानी है। तो संभव तो छुपा हुआ असंभव में, तो बाबा कहता है असंभव को संभव बना लो, अ को हटा दो, आत्मा बनकर उसको संभव कर लो, असंभव भी संभव हो जाएगा। तो यही परमात्मा प्यार की निशानी है कि मुझे आत्मिक स्थिति में आकर हर असंभव को संभव में बदल देना है। ओम शांति।